नमस्कार दोस्तों, आज के डिक्टेशन में पहले एक मिनट का डेमो होगा, उसके बाद मूल डिक्टेशन शुरू होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एक मिनट का डेमो। यस, सभी तैयार? तीन, दो, एक, स्टार्ट। पिछले कुछ सालों से शैक्षणिक संस्थानों की स्वायत्तता को छीनने की लगातार कोशिश की जा रही है, जो काफ़ी दुखद है। दो साल पहले जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से शुरू हुए इस तरीके का प्रयोग जामिया मिलिया इस्लामिया पर भी आजमाया गया। विराम। उसी तरह एक विशेष विषय और पाठ्यक्रम को बढ़ाने के लिए गैर समुदाय के व्यक्ति का पढ़ने का भी मामला काशी हिंदू विश्वविद्यालय में देखने को मिला। पूर्ण विराम। चलिए अब शुरू करते हैं मूल डिक्टेशन। हाँ, सभी तैयार? तीन, दो, एक, स्टार्ट। बारिश के पानी को विभिन्न स्रोतों एवं प्रकल्पों में सुरक्षित तथा संग्रहित रखना वर्षा जल संचयन कहलाता है। विराम। वर्षा जल संचयन वर्षा जल के भंडारण को संदर्भित करता है ताकि जरूरत पड़ने पर बाद में इसका उपयोग किया जा सके। विराम। इस तरह व्यापक जल राशि को एकत्रित करके पानी की किल्लत को कम किया जा सकता है। विराम। भारत में पेयजल संकट एक प्रमुख समस्या है। विराम। भूमिगत जल का स्तर लगातार नीचे आ रहा है और इस वजह से पीने की किल्लत बढ़ रही है। विराम। वर्षा जल का उपयोग घरेलू काम मसलन घर की सफाई, कपड़े धोने और खाना पकाने के लिए किया जा सकता है। विराम। वहीं औद्योगिक उपयोग की कुछ प्रक्रियाओं में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। विराम।
गर्मियों में वाष्पीकरण के कारण होने वाली पानी की किल्लत को पूरक जल स्रोत के द्वारा कम किया जा सकता है। विराम। जिससे बोतल बंद पानी की कीमतें भी स्थिर रखी जा सकेंगी। विराम। यदि एक टैंक में पानी का व्यापक रूप से संचयन करें तो साल भर पानी की पूर्ति के लिए हमें जल विभाग के बिलों के भुगतान से भी मुक्ति मिल सकती है। विराम। वहीं वर्षा जल को छोटे छोटे माध्यमों में एकत्रित करके हम बाढ़ जैसे महाप्रलय में भी बच सकते हैं। विराम पैरा। वर्षा जल संचयन के लिए वर्तमान में कई वैज्ञानिक एवं परंपरागत विधियाँ प्रयोग में लाई जा रही हैं। विराम। जैसे सतह जल संग्रह प्रणाली में भूसतह पर गिरने वाले पानी को भूतल में जाने से रोकने के लिए इस प्रणाली को उपयोग में लाया जाता है। विराम। इस प्रणाली के उदाहरणों में नदी, तालाब और कुएँ आदि शामिल हैं। विराम। छत प्रणाली के ज़रिए छत पर गिरने वाले पानी को कंटेनरों या भूमिगत टैंकों में भरा जाता है। विराम। सार्वजनिक तथा सरकारी तौर पर बाँध परियोजनाओं का सफल निर्माण बारिश के जल को संग्रहित करने में काफ़ी कारगर साबित हो सकता है। विराम। बाँध जैसे प्रकल्पों में जल राशि को लंबे समय तक बांधकर इसका उपयोग नहरों के माध्यम से सिंचाई के प्रयोजनों के लिए किया जा सकता है विराम। हालांकि पूरे विश्व में धरती का लगभग तीन चौथाई भाग जल से घिरा हुआ है, किंतु इसमें सत्तानवे प्रतिशत पानी खारा है जो पीने योग्य नहीं है विराम। पीने योग्य पानी की मात्रा सिर्फ तीन प्रतिशत है विराम। इसमें भी दो प्रतिशत पानी ग्लेशियर एवं बर्फ के रूप में है विराम। इस प्रकार सही मायने में मात्र एक प्रतिशत पानी ही मानव के उपयोग के लिए उपलब्ध है विराम। ऐसी स्थिति में प्रत्येक मानव का दायित्व बनता है कि वह अपने हिस्से का पानी पहले से ही संग्रहित करके रखे विराम। राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों और गुजरात के कुछ इलाकों में पारंपरिक रूप से स्टॉप। आज के डिक्टेशन में आप लोगों को डेमो का डिक्टेशन नहीं करना है। एग्ज़ाम में दो मिनट का डेमो बोलते हैं, लेकिन आप लोगों को डेमो का ट्रांसक्रिप्शन बिल्कुल भी नहीं करना है। धन्यवाद।